एक समय सारा अली खान का वजन था 96 किलो इन मुश्किलों को जिल्वे बनी एक ट्रेस बलेवुड एक ट्रेस सारा अली खान का जन्म दिन 12 अगस्त का होता है सारा अली खान की जब जब फिल्मों की बात होगी तब उनकी उस समय की भी चर्चा भी जरूर होगी जब उनका विजन 96 किलो हुआ करता था बताया जाता है कि सारा ने बच्पन से एक टिंग का सपना देखा जरूर लेकिन 96 किलो हुआ जन के कारण कभी नहीं सोचा था कि वो एक टिंग कर पाएंगी स्कूल कॉलेज हर जगें लोग उन्हें उनके मोटापे की वज़े से चिडाते थे सारा अली खान की दो फिल्में केदार नात और सिंबा कर चुकी हैं सारा ने दूर दूर तक नहीं सोचा था कि एक दिन उनकी पसंदीदा पू यानि करीना कपूर उनके पापा की दूसरी पत्नी बनेंगी BBC Asia Network के हारून रशीद से बाचीत में सारा अली खान ने कहा 23 साल से मैं ये सपना देख रही हूँ पर 4-5 साल की उम्र में मैंने ठान लिया था कि एक टिंग ही करनी है बचपन से ही एक टिंग का शौक रखने वाली सारा ने स्कूल में एड मिशन देने वाली हेड मास्टर को फोन पर ही दमा दम मस्त कलंदर गाना गा कर सुनाया और ममी पापा के पसंदीदा स्कूल में आसानी से एड मिशन ले लिया सारा के एक बायान के अनुसार वो कहती है कॉलेज के दूसरे साल के खत्म होते होते मैंने ठान लिया था कि एक्टर ही बनना है उस वक्त वजन एक बड़ी प्रॉब्लम थी लेकिन जब ठान लिया तो ठान लिया तीसरे साल तक मैंने वजन घटाना शुरू किया सारा कहती हैं मैंने केदारनाथ फिल्म करने को हाथो कह दिया था लेकिन जब शूटिंग करने पहुंची तब पता चला कि कितनी मेहनत करनी होगी ट्रेलर में एक सीन है जहां मैं गंगा में डुबकी लगा रही हूँ उस समय बहुत थंद थी पानी भी बहुत ज्यादा थंदा था ऐसा लग रहा था जैसे जान निकल रही हूँ लेकिन सेट पर काम का कभी पता ही नहीं चला सब आसानी से हो गया सेट से बाहर आकर पता लगता था कि तबीयत खराब है या पैर में दर्द है पर कैमरे के सामने ये सब कभी महसूस नहीं हुआ आपको बात दें कि सारा अली खान की फिल्म के दारनात और सिंबा को दशकों ने काफी पसंद किया इन दिनों वेकार्तिक आरेन के साथ फिल्म लवाजकल के सीक्वल्टी शूटिंग में व्यस्थ है